PM मोदी के भाषण, निन्यानवे रुपए के टिकट का असर, दमदार ओपनिंग के लिए तैयार आर्टिकल 370 फीट। मंगलवार को जम्मू में एक रैली को संबोधित कर रहे प्रधानमंत्री मोदी ने भी यामी गौतम की फिल्म का नाम लिया और इससे यकीनन फिल्म के लिए माहौल बनने में बहुत मदद मिल रही है। शुक्रवार के लिए सारी फिल्मों के टिकट केवल निन्यानवे रुपए में मिल रहे हैं। इसका फायदा भी आर्टिकल 370 फीट की एडवांस बुकिंग को मिलता नजर आ रहा है। यामी गौतम की फिल्म आर्टिकल 370 फीट की इन दिनों काफी चर्चा है। फिल्म का ट्रेलर कुछ ही दिन पहले आया था जिसे लोगों ने काफी पसंद किया था। फिल्म की एडवांस बुकिंग हाल ही में शुरू हुई थी और अब जब रिलीज में 24 घंटे से भी कम समय है तो इशारा नजर आ रहा है कि आर्टिकल 370 फीट पहले ही दिन से थिएटर्स में अपनी कमाई से सरप्राइज कर सकती है। आर्टिकल 370 फीट को आदित्य धर ने प्रोड्यूस किया है, जिन्होंने Vicky Kaushal starrer Uri the surgical strike बनाई थी। वो यामी गौतम के पति भी हैं। फिल्म का ट्रेलर और टाइटल ये साफ कर देते हैं कि ये देश भर में खूब चर्चा और बहस का केंद्र रहे एक राजनीतिक मुद्दे पर बेस्ड है। आर्टिकल 370 फीट का ट्रेलर इस वजह से भी बहुत चर्चा में रहा कि फिल्म में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृहमंत्री अमित शाह पर आधारित किरदार भी नजर आ रहे हैं। शुक्रवार को रिलीज होने जा रही इस फिल्म की एडवांस बुकिंग इशारा कर रही है कि ये एक दमदार शुरुआत करने वाली है। डॉट प्रधानमंत्री मोदी ने लिया था फिल्म का नाम। जम्मू और कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाले आर्टिकल 370 को हटाने का भारत सरकार का फैसला खूब सुर्खियों में था। मंगलवार को जम्मू में एक रैली को संबोधित कर रहे प्रधानमंत्री मोदी ने भी यामी गौतम की फिल्म का नाम लिया और इससे यकीनन फिल्म के लिए माहौल बनने में बहुत मदद मिल रही है। PM मोदी ने कहा, मैंने सुना है कि अभी इस हफ्ते 370 पर फिल्म आ रही है। अच्छी बात है, लोगों को सही जानकारी मिल जाएगी। उनके मेंशन करने के बाद सोशल मीडिया पर फिल्म काफी चर्चा में आ गई। यामी गौतम ने PM मोदी को शुक्रिया भी कहा। सस्ते टिकट का भी फायदा। 23 फरवरी यानी शुक्रवार के दिन इंडिया की बड़ी मल्टीप्लेक्स चेन्स में से एक PVR INOX cinema lovers day मना रहे हैं।
इसका फायदा ये होगा कि शुक्रवार के लिए सारी फिल्मों के टिकट केवल निन्यानवे रुपए में मिल रहे हैं। इसका फायदा भी आर्टिकल 370 फीट की एडवांस बुकिंग को मिलता नजर आ रहा है। शाहिद कपूर की फिल्म से ज्यादा है एडवांस बुकिंग। रिपोर्ट्स बता रही हैं कि गुरुवार सुबह तक नेशनल मल्टीप्लेक्स चेन्स में आर्टिकल 370 फीट के इकतालीस हजार से ज्यादा टिकट बुक हुए हैं। इसी महीने रिलीज हुई शाहिद कपूर और कृति सेनन की फिल्म तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया के लिए नेशनल चेन्स में पैंतीस हजार से कम ही टिकट बुक हुए थे। इस फिल्म ने पहले दिन छह दशमलव सात करोड़ रुपए का नेट कलेक्शन किया था। लॉकडाउन के बाद से आई फिल्में देखें तो वरुण धवन की भेड़िया, अक्षय कुमार की राम सेतु, अजय देवगन की भोला और फुकरे तीन फीट वगैरह ऐसी फिल्में हैं जिनकी नेशनल चेन्स में बुकिंग 30 से चालीस हजार के बीच रही है। इन सभी फिल्मों का ओपनिंग कलेक्शन 6 से 8 करोड़ की रेंज में रहा है। चूंकि आर्टिकल 370 फीट के लिए पहले दिन टिकट का दाम शाहिद की फिल्म और बाकियों के टिकट के मुकाबले काफी कम है, तो इसकी ओपनिंग इतनी तो नहीं होगी, मगर इतना जरूर है कि आर्टिकल 370 फीट पहले दिन 4 से 5 करोड़ रुपए के बीच नेट कलेक्शन करती नजर आ रही है। अगर फिल्म के रिव्यूज अच्छे रहे और इसका वर्ड ऑफ माउथ पॉजिटिव रहा तो शाम में इसकी कमाई और बढ़ सकती है। रिपोर्ट्स बताती हैं कि आर्टिकल 370 फीट करीब 2000 स्क्रीन्स पर रिलीज होने जा रही है। सोमवार तक माना जा रहा था कि ये पहले दिन 2 करोड़ रुपए के आसपास की ओपनिंग करेगी, मगर प्रधानमंत्री के भाषण में नाम आने के बाद जो चर्चा फिल्म को मिली है उससे इसे अच्छा खासा फायदा होता नजर आ रहा है।